Hello everyone, welcome to gyanlab once again. तो आज हम लोग करने वाले, जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा, हम लोग सबसे पहले चैप्टर चालू करने वाले हैं, उसका नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। अभी आप बोलोगे सर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स क्यों चालू किया सर, अभी आप थोड़ा सा प्लानिंग बता दो, फिर बाद में आप क्या करने वाले हो वो भी मुझे बता देना, मुझे मतलब हम सबको बता देना। तो मैं क्या करने वाला हूँ ध्यान से सुनना और अभी इसको स्किप मत करना बिल्कुल भी। हम लोग क्या करने वाले हैं, मैंने कुछ अपना प्लान बनाया है कि पहले ये चैप्टर लेंगे, ये चैप्टर लेंगे, फिर उसके बाद में दूसरा दूसरा चैप्टर लेंगे। तो आपको पूरा पूरा मिलने वाला है mhtcet के लिए, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लेना। खाली सीक्वेंस थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। मैं अभी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स ले रहा हूँ, फिर बाद में करंट इलेक्ट्रिसिटी लूंगा, फिर magnetic field to electric current लूंगा, फिर ईएमआई लूंगा, फिर एसी सर्किट लूंगा, मैग्नेटिक मटेरियल, सेमीकंडक्टर, ऐसे मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। और बीच बीच में ऑसिलेशन लेने वाला हूँ, सुपर पोजिशन ऑफ वेव्स लेने वाला हूँ, केटीजी लेने वाला हूँ, फिर थर्मोडायनेमिक्स लेने वाला हूँ। तो आप लोग को सिर्फ क्या करना है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन ऑन करके रखना है और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, क्योंकि कभी-कभी यूट्यूब वाले नोटिफिकेशन नहीं भेजते हैं। तो अगर आपको जैसे हम लोग ने वीडियो अपलोड किया है वैसे अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहां पर ज्वाइन कर लो। नाम क्या है, gyanlab AP, gyanlab AP search करना तो आपको टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा। अभी ध्यान से समझते हैं कि प्लानिंग क्या है सर, आप कैसे कैसे हमें प्रोवाइड करोगे चीजें, पहले वो बता दो। तो आज हम लोग क्लास इलेवेंथ और class 12th के इलेक्ट्रोस्टैटिक्स खत्म करेंगे विद फॉर्मूलाज। पूरे फॉर्मूलाज हम लोग खत्म कर देंगे क्लास इलेवेंथ के एंड class 12th के। ये समझ में आ गया सर? मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आपका क्लास इलेवेंथ का भी हो जाएगा, class 12th का भी हो जाएगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज है, जो जिनको एकदम जीरो आता है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, वन शॉट ऑलरेडी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, जाके वो वीडियो पहले देख लेना, फॉर्मूला पूरा लिख लेना, फिर उसके बाद में वीडियो जाके देख लेना। वहां पर मैंने शॉर्ट में सब कुछ पूरा चैप्टर समझा दिया है। और उसके बाद में ये फॉर्मूला लिस्ट मिलने के बाद ये फॉर्मूलाज आपको अपने नोटबुक में लिख लेने हैं। और अगर आपको ये पीपीटी चाहिए तो आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी, वो भी आप लोग वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बोलना चाहूँगा कि भैया लिख लेना, लिखोगे तो आपके सामने रहेगा, बार बार मोबाइल ओपन करके नहीं देखना पड़ेगा, तो डिस्ट्रैक्शंस कम रहेंगे। तो लिख लोगे तो अच्छा होगा, दस मिनट एक्स्ट्रा लगेगा, लिख लेना, वीडियो पॉज कर करके फॉर्मूलाज लिख लेना कम से कम। अभी उसके बाद वाली बात सर, अभी ये फॉर्मूलाज आपको मिल जाएगी, फॉर्मूलाज की वीडियो, फॉर्मूला आपको याद कर लेने हैं। इसके ऊपर मैं एमसीक्यूज लेने वाला हूँ। क्या लेने वाला हूँ? एमसीक्यूज। अभी एमसीक्यूज दो पार्ट में होंगे, एक पार्ट में होगा 2004 से लेके 2019 तक के सारे एमसीक्यूज, और दूसरे पार्ट में आपको वीडियोस में मिलेगी 2020 का और 2021 के एमसीक्यूज इस चैप्टर के। किस चैप्टर के सर? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के। तो मैंने सारे चैप्टर्स के लिए ऐसे ही पैटर्न सोचा है कि सबसे पहले मैं एक फॉर्मूला वीडियो दूंगा, ठीक है, फिर उसके बाद में मैं उसके ऊपर आपको एमसीक्यूज लेने वाला हूँ। एमसीक्यूज बोलो या फिर pyqs, लेने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो आपको मैं यही एक्सपेक्ट करूंगा कि जितने बच्चे ये फॉर्मूला वीडियोस देखने वाले उतने ही बच्चे एमसीक्यूज वीडियो देखो, क्योंकि अगर एमसीक्यू सॉल्व करना है तो फिजिक्स का एकमात्र मंत्र है, ठीक है। सबसे पहले न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करनी है। सेकंड बात, जितने ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो उतने ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो। तीसरी बात, फॉर्मूला याद होगा तो क्वेश्चन हिलेगा, फॉर्मूला याद नहीं होगा तो क्वेश्चन हिलने वाला ही नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा पैटर्न। मैं आपको पहले फॉर्मूला दूंगा, फिर एमसीक्यूज कराऊंगा, फॉर्मूला एमसीक्यूज, ऐसे अपन सारे चैप्टर्स के करने वाले हैं। अभी आप लोग बताओ कि आपको ऐसे पैटर्न चाहिए कि और कोई पैटर्न अगर आपको पता हो, कोई अच्छा पैटर्न, तो आप लोग बता देना, तो वो भी अडेप्ट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैं यही सोचा कि पहले फॉर्मूला मिलेगा आपको, फिर उसके ऊपर आपके एमसीक्यूज pyqs होने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर के साथ। सबसे पहले फटाफट स्टार्ट करते हैं class 11th electrostatics से। सर class 11th में तो हमने कुछ पढ़ा ही नहीं, नहीं पढ़ा, गलती किसकी? मेरी नहीं, आपकी गलती थी ना। अभी उस गलती को क्या कर सकते हो, सुधार सकते हो। हाँ सुधार सकते हैं अगर आप लोग इतना कम से कम फॉर्मूलाज याद कर लो। ये फॉर्मूलाज कहीं दुनिया के बाहर क्या है क्या नहीं है, ये फॉर्मूलाज आप लोगों ने ट्वेल्थ में भी पढ़े हैं, बस आपको इलेवेंथ में थोड़ा सा रिवाइज करना है। थियरी पढ़नी है डिटेल में नहीं पढ़नी है सर। और चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो class 11th के फॉर्मूलाज में कौन कौन सा फॉर्मूला है? सबसे पहला फॉर्मूला है कूलम्स लॉ। कौन सा फॉर्मूला है सर? सबसे पहला फॉर्मूला है कूलम्स लॉ। अभी कूलम्स लॉ क्या बोलता है, अगर आपके पास दो चार्जेस है, एक चार्ज दो charge, it is separated by a distance of R, तो इनके बीच में फोर्स कितनी लगेगी? तो फॉर्मूला क्या है, फोर्स कितनी लगती है, F is equals to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. तो ये आपका हो गया फॉर्मूला, ये आपका हो गया फॉर्मूला। और अगर ये one upon four pi epsilon naught को अगर मैं के बोल दूं, फॉर्मूला क्या बन जाएगा, K Q one Q two R square upon R square. और ये के की वैल्यू कितनी होती है सर? ये के की वैल्यू होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। तो आप लोग डायरेक्ट वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर सकते हो, क्यू वन क्यू टू दिया होगा, आर दिया होगा, वैल्यू आपको फटाक से आंसर आ जाएगा। और कभी कभी देखो ये वाला है ना मटेरियल वाला डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, epsilon upon epsilon naught. Sir ये एप्सिलॉन क्या है, याद है इलेक्ट्रिक फील्ड में हम लोग ने एप्सिलॉन मतलब परमिटिविटी, परमिएबिलिटी, ये दो चीजें पढ़ी थी हम लोग ने। इसमें परमिटिविटी होती है और मैग्नेटिज्म वाले में परमिएबिलिटी होती है, म्यू नॉट, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, यहाँ पर एप्सिलॉन नॉट है, एप्सिलॉन है, एप्सिलॉन नॉट जहां जहां नॉट आ जाएगा इसका मतलब क्या है, वो वो वैक्यूम के लिए कंसिडर किया गया है, वैक्यूम और फ्री स्पेस, वैक्यूम और फ्री स्पेस। तो आपको ये चीजें थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। तो ये हो गया आपका पहला फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। क्या है सर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी? तो फॉर्मूला क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का, फोर्स अपॉन चार्ज। या फिर अगर हम लोग बोलेंगे कि अगर आपके पास एक चार्ज रखा है कुछ आर डिस्टेंस पे, तो कितना इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगा, वो होगा K Q upon R square. अभी ये फॉर्मूला मैं ऐसे भी लिख सकता था, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, लेकिन मैंने ऐसा फॉर्मूला लिखा क्या नहीं लिखा, मुझे पता है कि आपको समझ में आ गया कि के की वैल्यू क्या होती है, के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught. I hope सबको ये समझ में आ रहा है। सेकंड, अभी ये भैया हमारे पास क्या है, ये हमें बता रहा है कि ये पोटेंशियल और ये distance between two plates, distance between two plates मतलब दो प्लेट्स के बीच में डिस्टेंस कितना है, ये अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड है, इनके अक्रॉस में वोल्टेज कितना अप्लाई किया गया है। तो ये आप लोग बोल सकते हो कि अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दी होगी, डिस्टेंस दिया होगा तो आप लोग पोटेंशियल फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर पोटेंशियल दिया है, डिस्टेंस दिया है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी फाइंड आउट कर सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज गॉस लॉ। अभी गॉस लॉ क्या होता है सर? गॉस लॉ होता है close loop integration E dot D S बराबर क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अभी ये जो टोटल चार्ज होता है पूरा एनक्लोज चार्ज है, क्यू पूरा अपना लेना है अपने को। ये हो गया अपना गॉस लॉ। अभी सर ये यहाँ पर आपने लिखा है गॉस लॉ में इतने सारे फॉर्मूलाज, तो यहाँ पर अपन अगर आपको सिर्फ बोला जाए कि फाइंड आउट फ्लक्स, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है sir? E dot D S. Flux का फॉर्मूला क्या होता है? ई डॉट डी एस, कि एक एरिया में से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड जा रही है, कितनी electric lines of forces pass out हो रही है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? फ्लक्स बोलते हैं। अभी यहाँ पर ये जो डॉट डाला है ये बहुत इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है इसका, इसको हम लोग बोलते हैं डॉट प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं? Dot product. तो सर मेन फॉर्मूला क्या बन जाएगा? ये हमारा वेक्टर के फॉर्म में, अगर मुझे मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना है तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा? E dot D S cos theta. अभी यहाँ पर कुछ बच्चों को डाउट आएगा सर ये डी एस क्या है सर, ये डी एस तो बता दो सर। तो ये डी एस क्या है आपका? एरिया वेक्टर। क्या है सर ये आपका? एरिया वेक्टर। और ये एरिया वेक्टर हमेशा कैसा होता है? ये एरिया वेक्टर हमेशा सरफेस से परपेंडिकुलर निकलता है, सरफेस से परपेंडिकुलर निकलता है। सरफेस ऐसी होगी तो एरिया वेक्टर ऐसे निकलेगा, सरफेस ऐसी होगी तो एरिया वेक्टर ऐसे निकलेगा, सरफेस ऐसी होगी तो एरिया वेक्टर ऐसे निकलेगा। ठीक है, तो ये आपके हो गए सारे फॉर्मूलाज। एक और बचा है, ये, ये टॉपिक का नाम क्या है आपके class 11th की बुक में? कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। क्या है टॉपिक का नाम? कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें मान लो कि आपके पास एक शेप, एक वायर है, स्ट्रेट वायर है, इसके ऊपर आपके चार्जेस कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, कितने चार्जेस है, तो आपको कैलकुलेट कैसे करना पड़ेगा, ये है आपके पास फॉर्मूला। लीनियर चार्ज डेंसिटी मतलब सिर्फ जो लेंथ के लेंथ में होने वाली है, lambda is equals to charge upon length. Surface मतलब एक सरफेस है उसके ऊपर कितने चार्जेस होने वाले हैं, तो उसके लिए क्या आ जाएगा? Charge upon area. Volume charge density मतलब एक पूरे वॉल्यूम, मतलब एक पूरे ऑब्जेक्ट, थ्री डी ऑब्जेक्ट के ऊपर कितने सारे चार्जेस है, वो कैसे फाइंड आउट कर सकते हो आप लोग? Sigma is equals to charge upon volume. तो ये हो गया आपके फॉर्मूलाज। ये सारे फॉर्मूलाज आपको याद करने हैं। क्या करने हैं सर? याद करने हैं, तो ध्यान से याद कर लो। तो यहाँ पर अपना हो गया class 11th का इलेक्ट्रोस्टैटिक्स खत्म। अभी आ जाते हैं class 12th के इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पे। ओके सर, तो कहानी स्टार्ट होती है class 12th electrostatics की गॉस लॉ से। गॉस लॉ क्या है सर? गॉस लॉ आपने बता दिया था, flux is equals to charge upon epsilon naught, या फिर बोल सकते हो close loop integration E dot D S. तो यहाँ से अभी आपको पता होना चाहिए कि फ्लक्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, ई डॉट डी एस से ही हम लोग फ्लक्स कैलकुलेट करते हैं। तो ये आपका हो गया फ्लक्स कैलकुलेशन का फॉर्मूला। अभी हम लोग ने देखा था कि जैसे आप लोग class 12th का इलेक्ट्रोस्टैटिक्स उठा के देखते हो तो वहां पर सबसे पहले आप लोगों को गॉस लॉ इंट्रोडक्शन में समझाया जाता है, फिर उसके ऊपर डायरेक्ट टॉपिक चालू होता है एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ। क्या चालू हो जाता है sir? Application of Gauss law direct आपका स्टार्ट हो जाता है। तो sir application of Gauss law में तीन एप्लीकेशन अपनी बुक में दिए गए हैं। एक स्फेरिकल शेप के लिए, अभी स्पेयर दो तरीके के हो सकते हैं, या तो सॉलिड स्फीयर हो सकता है या तो फिर वो हॉलो स्फीयर हो सकता है। और हॉलो स्फीयर में भी दो टाइप के हो सकते हैं, कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग। तो सारे स्फीयर जितने भी स्फीयर्स दिए सबके लिए एक ही फॉर्मूला है, सबके लिए एक ही फॉर्मूला है। और यही फॉर्मूला अभी हम लोग ने इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के लिए भी देखा था कि आपका यहाँ पर चार्ज है, बीच ऊपर चार्जेस है बॉडी के ऊपर, तो यहाँ पर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, तो वो होगा one upon four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर। और अगर ये एक पूरा स्फीयर है ना, तो स्फीयर का क्या करना पड़ेगा, एरिया निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग ने क्या निकाल लिया है, सरफेस चार्ज डेंसिटी निकाल लिया। क्या निकाल लिया ये हम लोग ने, यहाँ पर ये हम लोग ने निकाल लिया है सरफेस चार्ज डेंसिटी। तो क्या आ गया सर, सरफेस चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला क्या था, चार्ज अपॉन एरिया। तो चार्ज आ गया, एरिया स्फीयर कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. तो इसकी जगह पे हम लोग ने यहाँ पर वैल्यूज रख दिया और ये आपका मेन फॉर्मूला बन गया। क्या बन गया सर, ये मेन फॉर्मूला बन गया। मैं आपको एक और रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो पहले आप लोग जाके वन शॉट देखो, थोड़ी सी टेक्स्ट बुक देख लेना, फिर बाद में फॉर्मूलाज बना लेना, तो आपको जिनको बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है उनको समझ में आने लगेगा। Second, electric field due to infinitely long wire. अब एकदम आपका एक वायर है, एकदम बड़ा वायर है, एकदम इन्फाइनाइटली लॉन्ग है। सर ये वायर है, अरे हाँ वायर तो सिलेंड्रिकल शेप का ही होता है ना, तो यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो आ, से एक सिलेंड्रिकल शेप के ऊपर कितने चार्जेस है उसके लिए भी फॉर्मूला आप लोग बोल सकते हो। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला आ जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का, lambda upon two pi epsilon R, ठीक है, एप्सिलॉन not are. तो इसके ऊपर कितने चार्जेस होंगे वो हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। इन्फिनाइटली लॉन्ग है, मतलब इसका ऊपर का एंड भी नहीं है, नीचे का भी एंड नहीं है, तो ध्यान से आपको करना है। नेक्स्ट, अभी इसी फॉर्मूला को अगर मैं ऐसे लिख दूं तो 50% जनता को ये समझ में नहीं आएगा कि सर ये आया कैसे, और कुछ बच्चे इंटेलिजेंट बच्चे जो अपना कॉमन सेंस चलाते हैं वो फटाक से समझ जाएंगे। सर इस फॉर्मूला को क्या किया है, इस फॉर्मूला को, या अगर मुझे ये फॉर्मूला बनाना है तो मैं क्या करूंगा, ऊपर और नीचे दो से मल्टीप्लाई करूंगा। जब मैं ऊपर और नीचे दो से मल्टीप्लाई करूं तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, one upon four pi epsilon naught two lambda upon R. अभी समझ में आ गया, किसी ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई करने पे हमारा ये फॉर्मूला बन जाता है। तो दोनों फॉर्मूला आप लोग याद रख सकते हो। अभी ये फॉर्मूला बनाने का रीजन क्या है, अगर ये फॉर्मूला आपको याद है तो इसमें से अपने को पता है कि one upon four pi epsilon naught की वैल्यू कितनी होती है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, टू लैम्बडा दिया होगा आपको, आर भी दिया होगा, फटाक से कैलकुलेट हो जाएगा। यहाँ पर क्या है, आपको पाई की वैल्यू भी रखनी पड़ेगी, एप्सिलॉन not की वैल्यू भी रखनी पड़ेगी, तो ये थोड़ा सा अपना टाइम टेकिंग हो जाता है, तो आप लोग ये डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करके सॉल्व कर सकते हो। फिर आगे हमारे पास electric field due to charge infinitely plane sheet, मतलब आपके पास एक प्लेन शीट है, इसके ऊपर बहुत सारे चार्जेस है, तो ये वाला भी हम लोग ने किया था सर, याद है आपको, ठीक है, जिन्होंने वन शॉट देख के आए हो उनको पता होगा कि एक प्लेन शीट है, इन्फाइनाइट शीट है, बहुत बड़ी शीट है, तो इसके लिए फॉर्मूला क्या आ जाएगा, E is equals to epsilon upon epsilon बोल रहा हूँ, sigma upon two epsilon naught. Yes, अभी इसमें क्या ये लेंथ जो शीट है अपनी उसके एरिया से या फिर उसकी लेंथ से या फिर उसके रेडियस से कहीं से भी रिलेशन बनाता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं बनाता है। तो जो आर की वैल्यू डिपेंड नहीं करती, डी की वैल्यू डिपेंड नहीं करती, कुछ भी डिपेंड नहीं करती किसके ऊपर, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर आ गया हमारे पास बहुत ही बेसिक फार्मूला इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। मतलब अगर आपके पास एक चार्ज है जो कुछ क्यू डिस्टेंस पे, अपने पास एक चार्ज है जो कुछ आर डिस्टेंस पे रखा हुआ है, तो वहाँ पर पोटेंशियल कितना होगा? पोटेंशियल मतलब वोल्टेज, वोल्टेज बोलो, पोटेंशियल बोलो, पोटेंशियल डिफरेंस बोलो, वो कितना होता है सर? वो होता है one upon four pi epsilon naught Q बटे आर, या फिर मैं इसको ऐसे लिख दूँ V is equals to Q K Q upon R, ये भी आप लोग बोल सकते हो। और सेकंड यहाँ पर मैंने एक और फॉर्मूला लिखा है, ये फॉर्मूला क्या दिखाता है आपको कि पोटेंशियल और पोटेंशियल एनर्जी का क्या रिलेशन है, पोटेंशियल एंड पोटेंशियल एनर्जी का क्या रिलेशन है। तो पोटेंशियल इज इक्वल्स टू, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, potential is equals to potential energy upon charge. तो इससे आप लोग बहुत सारे फॉर्मूलाज बना सकते हो, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। सेकंड आ गया सर पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है कि अगर आपके पास दो चार्जेस है तो उनके बीच में कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी। तो यहाँ पर फॉर्मूला बेसिक फॉर्मूला है, यहाँ पर ये फॉर्मूला आ गया है U is equals to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R. फिर एक फॉर्मूला आ गया, ये फॉर्मूला क्या है सर? ये फॉर्मूला आपके बुक में दिया गया है, relationship between, relationship between between electric field and potential. तो क्या है formula? E is equals to minus D V by D X. और कभी-कभी इसको, इसको बोला जाता है पोटेंशियल ग्रेडियंट। क्या बोला जाता है सर? पोटेंशियल ग्रेडियंट बोला जाता है। बोलो बात समझ में आ रही है? हाँ या ना बोलो, समझ में आ गई? पोटेंशियल ग्रेडियंट मतलब कि पोटेंशियल कैसे चेंज हो रहा है पर यूनिट लेंथ में, पर यूनिट डिस्टेंस के साथ, ठीक है। तो ये आपको रिलेशन कभी-कभी पूछ लेते हैं, तो आपको ये रिलेशन भी याद होना चाहिए और ये टर्म्स भी याद होना चाहिए कि ये D V upon D X को क्या बोलते हैं, पोटेंशियल ग्रेडियंट भी बोलते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। अभी आगे आपके पास potential energy of a system of two point charges. तो पहला वाला फॉर्मूला देखो और ये वाला फॉर्मूला देखो, दोनों सेम दिख रहा है कि दो चार्जेस है तो भी आपका फॉर्मूला ये होगा। अभी यहाँ पर तीन चार्ज हो जाएंगे तो क्या होगा, सबको ऐड करना पड़ेगा। चार चार्ज हो जाएंगे तो भी आप लोग कर सकते हो। इसका बहुत एन नंबर ऑफ चार्ज के लिए भी आप लोग इसके लिए कैलकुलेट कर सकते हो। सिर्फ क्या करना है, एडिशन करते जाना है। क्या करना है, सिर्फ एडिशन करते जाना है। Q one Q two upon R one two, Q two Q three upon R two three, ऐसे आपको क्या करना है, सबमिशन करते जाना है। आगे next, potential energy of system of two point charges in an external electric field, in an external electric field. तो कितना काम करना पड़ेगा, देखो सबसे पहली बात ये है, एक पॉइंट याद रखना कि जितना भी आप लोग वर्क डन कर रहे हो, जितना भी आप लोग वर्क डन कर रहे हो वो डायरेक्ट आपका स्टोर होता है in the form of potential energy. किसमें जाके स्टोर होता है, जितना भी आप लोग काम कर रहे हो वो किसमें जाके स्टोर होता है, पोटेंशियल एनर्जी में जाके बन जाता है। तो ये वाला फॉर्मूला भी आप लोग देख सकते हो, charge into velocity, charge into potential, charge into potential, और इतना काम करना पड़ा। सर इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स आ सकते हैं क्या? अभी तक तो मैंने इसके ऊपर न्यूमेरिकल नहीं देखा है, लेकिन ये फॉर्मूला आप लोग याद कर सकते हो अगर करना हो तो।
ये एक आ गया important formula, potential energy of dipole in an external field, external electric field. तो अगर एक डायपोल को अपने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है तो उसमें कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी, इसको बहुत ध्यान से देखना। ये माइनस साइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये माइनस साइन बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं बोलूँ कि एंगल बनाता है, एंगल दोनों पैरेलल है मतलब जीरो डिग्री है, तो बताओ पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी कि मैक्सिमम होगी, कमेंट करके बताना कि अगर एंगल जीरो डिग्री है तो पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी कि मैक्सिमम होगी। अगर एंगल 180 डिग्री है तो बताओ एनर्जी मिनिमम होगी कि मैक्सिमम होगी, बताओ जल्दी, पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी कि मैक्सिमम। जो भी आपका आंसर आएगा। कॉस जीरो क्या होता है सर, कॉस जीरो वन होता है। आप लोग बोलोगे सर मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी, जिसने जिसने मैक्सिमम बोला है वो कौन है, रॉन्ग है। वो क्या होगा, इस माइनस के साइन की वजह से वो क्या हो जाएगा, मिनिमम। जब एंगल जीरो होगा तो अपने पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, मिनिमम होगी। और जब 180 डिग्री होगा मतलब एंटी पैरेलल, इसको हम लोग पैरेलल बोलते हैं, इसको हम लोग एंटी पैरेलल बोलते हैं। क्या बोलते हैं सर, एंटी पैरेलल बोलते हैं। एंटी पैरेलल मतलब एक इस साइड जा रहा है, एक इस साइड जा रहा है। कॉस 180, कॉस 180 मतलब माइनस वन और वो माइनस वन और ये माइनस तो प्लस, तो इस टाइम पे हमें यहाँ पर हमें मिनिमम मिलेगा और यहाँ पर हमें मैक्सिमम एनर्जी मिलेगा। ये ध्यान से आपको याद रखना है, ठीक है। फिर आ गया हमारा कैपेसिटर वाला पार्ट, फिर आ गया हमारा कैपेसिटर वाला पार्ट। अभी सर कैपेसिटर का एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है C Q is equals to C V, where C is capacitance, ये कांस्टेंट है अपना, ये हो गया पोटेंशियल, ये हो गया अपना चार्ज। तो ये आपको याद रखना है, Q is equals to C V. Sir आपने ऐसे क्यों लिखा, अभी आपको पता है कि रेज्यूमे बनाना पड़ता है, सी वी बनाना पड़ता है, तो ये सी वी वर्ड ईजी याद रखने के लिए ईजी होता है। हमारे ब्रेन को सी वी याद रखने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। Q is equals to C V. अगर लेकिन अगर मैं यही बोलूँ आपको कि C is equals to Q upon V, तो ये अपने ब्रेन को याद करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, और ज़्यादा अपने को फीड नहीं करना है ब्रेन को, अपने को ईजी रखना है चीज़ें को। तो ये अपना हो गया इन्फॉर्मेशन, ठीक है, Q is equals to C V. अगर आपका कोई एक पैरेलल प्लेट है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, तो उसका कैपेसिटी की वैल्यू कितनी होगी? अगर आपको ये डिस्टेंस दिया है, आपको ये एरिया पता है प्लेट्स का, तो हम लोग डायरेक्ट फॉर्मूला निकाल सकते हैं, बहुत ईजी है। ये है parallel plate capacitor without, without dielectric, without dielectric, ठीक है। याद रखना कि इनके बीच में कोई भी दूसरा डाइइलेक्ट्रिक मीडियम हमने नहीं डाल के रखा है, डाइइलेक्ट्रिक कुछ नहीं डाल के रखा है। और ये जो फॉर्मूला है यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ये है parallel plate capacitor with dielectric, मतलब इनके बीच में दो पैरेलल प्लेट के बीच में हम लोग ने कोई तो एक मटेरियल डाला है जिसकी वजह से हमारी सी की वैल्यू क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर टी का मतलब होता है thickness, thickness of this slab, जो भी आप लोग ऐड कर रहे हो वो थिकनेस है, ठीक है। डिस्टेंस ये डी हमें दिया होता है, ठीक है। के का वैल्यू हमें कांस्टेंट ही है हमारे पास, ए एप्सिलॉन नॉट, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से भी सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं।
फिर हमारे पास बचा जब बहुत सारे कैपेसिटर्स को हम लोग सीरीज में लगा देंगे तो क्या हो जाएगा सर, ये हमें ऐसा फॉर्मूला मिलेगा। ये क्या है, अपोजिट ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। सीरीज जब रेजिस्टेंस जब हम लोग सीरीज में लगाते हैं उसका अपोजिट, ठीक है। यहाँ पे देखो कैपेसिटर सीरीज में लगा रहे हैं, सब भूल जाओ मैंने क्या बोला, ये क्या है, जो रजिस्टर्स पैरेलल में लगाते हो तो उसका फॉर्मूला क्या मिलता है हमें, one upon R P is equals to one upon R one plus one upon R two. Capacitor के केस में सीरीज में वो हमें इक्वेशन मिलता है। अगर कुछ भी नहीं समझा है तो याद रखना कि अगर कैपेसिटर सीरीज में कनेक्टेड है तो उसका इक्विवेलेंट कैसे निकालना है हमें, उसका इक्विवेलेंट ऐसे निकालना है, one upon C S is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. Parallel plate capacitor, जब सारे कैपेसिटर्स पैरेलल में कनेक्टेड हो, कैसे कनेक्टेड हो, पैरेलल में कनेक्टेड हो, तो क्या होगा सर, सीधे हमें ऐड कर देना है, सीधे हमें ऐड कर देना है C one plus C two plus C three. और लास्ट चीज, एनर्जी स्टोर इन कैपेसिटर, कितनी एनर्जी स्टोर कर सकता है एक कैपेसिटर, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, याद रखना, हाफ सी वी स्क्वायर। क्या है, कितनी एनर्जी स्टोर कर सकता है, हाफ सी वी स्क्वायर। अभी इसमें Q is equals to C V हमें पता है, तो हम लोग इसकी मदद से यहाँ पर यह फॉर्मूला भी ले सकते हैं और यहाँ से ये फॉर्मूला भी डिराइव कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करके C is equals to Q by V, और ये फॉर्मूला मैं यहाँ पर रख दूँ तो यहाँ पर आपको C हट जाएगा, और V हटाना है तो आप लोग V का फॉर्मूला बना सकते हो, V is equals to Q upon C, Q upon C, तो V की जगह पर रख दोगे कैंसिलेशन हो जाएगा और आपको ये फॉर्मूला मिल जाएगा। सेम फॉर्मूला यहाँ पर भी वैसे मिल जाएगा आपको। तो ये सारे आप लोग फॉर्मूला बना सकते हो। आपको कौन सा फॉर्मूला याद रखना है, सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना है, सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना है। अभी इसको भी याद रखने के लिए आप लोग इसको किसी दूसरे फॉर्मूला के साथ कनेक्ट कर सकते हो। किसके साथ कनेक्ट कर सकते हो, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला पता है, हाफ एम वी स्क्वायर. देखो इसको और इसको कनेक्ट कर सकते हो, हाथ से कनेक्ट कर सकते हैं, उसमें सी वेलोसिटी था, इसमें कैपेसिटेंस और ये आ जाएगा पोटेंशियल आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ट्राई किया करो कि एक दूसरे के साथ फॉर्मूला याद करना है, फिर याद करने का जैसे भी आपको याद कर सकते हो करना है, बात खत्म, ठीक है। तो इतने सारे हम लोग ने फॉर्मूलाज देख लिए, class 11th के भी देख लिए, class 12th के भी देख लिए, ठीक है। तो ये अपना लास्ट फॉर्मूला था। I hope so आप लोगों ने वीडियो पॉज कर करके वीडियो फॉर्मूलाज लिखे होंगे। लिख लो रे, टू लिख लो, एक बार लिख लोगे तो कम से कम आपके हाथों को याद होगा कि आपने क्या लिखा था, ब्रेन को याद होगा, देखोगे आप लोग चार बार, ठीक है। एक बुक में लिख लो, क्योंकि अगर मोबाइल में रखोगे, मोबाइल में बार बार आके पीपीटी ओपन करके देखोगे, गलती से कोई नोटिफिकेशन दिख गई फिर वो टाइम पास तो आपका हो ही जाता है, ठीक है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि एक पेज पे या फिर एक बुक में लिख लो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के सारे फॉर्मूलाज। और इसके ऊपर आप, आपको एमसीक्यूज कब मिलने वाले हैं, कल, कल आपको इसके ऊपर एमसीक्यूज की वीडियोस मिल जाएगी, ठीक है। उस एमसीक्यूज 10 एमसीक्यू होंगे, 20, 30, 40, 50, कितने भी एमसीक्यूज हो सकते हैं। तो अगर मैं अभी आपको फॉर्मूलाज पता है और अगर आपके पास कोई भी बुक है एमसीक्यू सॉल्विंग वाली बुक है, तो उस बुक में से एमसीक्यू सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। आप अपनी तरफ से कुछ एमसीक्यू सॉल्व करो, मैं अपनी तरफ से कुछ एमसीक्यू सॉल्व कराऊंगा और मिला जुला के दोनों का फायदा हो जाएगा। दोनों का मतलब आपका ही फायदा हो जाएगा, आप लोग ज़्यादा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर पाओगे। तो आई होप सो ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे ही वीडियोस के साथ। कमेंट करके ज़रूर बताना जो जो मैंने आपको क्वेश्चन पूछे, और ये भी बता देना कि आप लोगों ने नोटबुक में लिखा है कि सर मैं मोबाइल से देख के पढ़ लूँगा, मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है, ठीक है। तो भैया ऐसा नहीं चलता, नोटबुक में किस किस ने लिखा है वो भी मुझे बता देना, और साथ में ये भी बताना कि सर मैं एमसीक्यू सॉल्व करने वाला हूँ, करने वाली हूँ, ठीक है, जो भी आप लोग करोगे, ठीक है, उसी के हिसाब से फिर हम लोग आगे के वीडियोस लेके आने वाला हूँ मैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया वीडियो को शेयर कर दो सारे ग्रुप्स में, सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में, जितने भी फ्रेंड सर्कल है सबको साथ बता दो कि भैया फ्री में हमारी mhtcet की पढ़ाई हो रही है। बस इसी के साथ वीडियो को करते हैं समाप्त, ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करते, जाके पढ़ाई करो, एमसीक्यू सॉल्व करना स्टार्ट करो अगर अभी तक नहीं किया है तो। मिलते हैं next time, bye everyone, take care, bye bye.